नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pariksha Pathshala के यूट्यूब चैनल पर। मैं हिमांशु शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं और लेकर के आया हूं आप लोगों के लिए MOTIVATIONALSTORY। एक छोटी सी स्टोरी है, जैसा कि आप सभी को पता है बीच बीच में आप लोगों के लिए एक MOTIVATIONAL SESSION लेकर के आता हूं जिसमें एक स्टोरी होती है और साथ ही साथ उसका कुछ एक बड़ा मीनिंग होता है। ऐसे ही आज मैं एक बहुत छोटी सी स्टोरी कहीं ना कहीं आप लोगों ने सुनी होगी, ऐसी एक स्टोरी मैं आप लोगों के बीच लेकर के आ गया हूँ। तो यहाँ पर जो स्टोरी है इसमें हम बात करेंगे हमारे लक्ष्य की, हमारे टारगेट की, कि हम जब हमारे टारगेट को अचीव करने की जर्नी में होते हैं तब क्या-क्या परेशानियां, क्या-क्या हर्डल्स, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर स्टोरी। तो एक बार की बात है, ये जो आपको यहाँ पर बर्ड दिखाई दे रहा है ये ईगल, इसे हम बोलते हैं बाज। कई बार आप लोगों ने सुना होगा जब भी पक्षियों की बात की जाती है इसमें एक महान पक्षी, बड़ा पक्षी होता है जिसे हम बोलते हैं बाज, ईगल। इसकी एक सबसे अच्छी खासियत ये होती है कि ये परेशानियों को छोड़ के परेशानियों के ऊपर निकल जाता है। जैसे कि अपन बात करते हैं, एक और कहानी आप लोगों ने सुनी होगी कि कौवा और जो बाकी के पक्षी होते हैं वो क्या करते हैं, अपना घोंसला घोंसला बनाते हैं ताकि बारिश में वो उसमें बच के रह सके। लेकिन बाज एक अलग तरीके का पक्षी होता है, ये क्या करता है, उड़ते उड़ते बादलों के ऊपर चले जाता है ताकि बारिश जो है वो उसके नीचे ही रहे। तो इस तरीके की चीजें बाज के बारे में कही जाती हैं। उसके अलावा एक जो मैं बहुत अच्छी स्टोरी आप लोगों के लिए लेकर के आया, जो आजकल के सिनेरियो, आज के जो हमारा सिनेरियो है उसमें एकदम फिट बैठती है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो बाज होता है ये सबसे खतरनाक पक्षी होता है। पक्षियों का ये क्या करता है, यहाँ पर शिकार करता है। लेकिन एक पक्षी और होता है जिसे हम बोलते हैं कौवा। जो कौवा होता है वो इकलौता पक्षी होता है जो बाज के ऊपर बैठ जाता है और अपने नाखूनों से और चोंच से उसको मारने की कोशिश करता है और उसे घायल करने की कोशिश करता है। साथ ही साथ उसके गले के पास में जो सबसे सॉफ्ट हिस्सा होता है, जो सबसे नरम हिस्सा होता है, वहां पर उसे चोंच से मार मार के मार मार के घायल कर देता है। कौवा उड़ते हुए बाज के ऊपर बैठ जाता है और उसे चोंच से लगातार उसके ऊपर हमला करता रहता है। अब चूंकि बाज अगर चाहे तो उसे मार करके यहाँ पर गिरा सकता है, लेकिन नहीं, बाज क्या करता है, बाज लगातार उड़ता रहता है, उड़ता रहता है और कौवा लगातार उसे घायल करता रहता है। बाज लगातार ऊंचाइयों पर जाता जाता है और जैसे जैसे बाज ऊंचाई पर पहुंचता है वहां धीरे धीरे ऑक्सीजन की कमी होने लगती है और जब ऑक्सीजन की कमी होने लगती है तो कौवा मूर्छित होकर के नीचे गिर के मर जाता है। जी हाँ दोस्तों, कौवा मर जाता है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, इतनी ऊंचाई पर पहुंच चुका होता है जहां पर बिल्कुल भी नहीं होती है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की कमी के कारण कौवे की मृत्यु हो जाती है।
इस पूरी कहानी में इस पूरी कहानी में जो हमारा वर्तमान की परिदृश्य है उसमें ये कैसे फिट बैठती है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। होता क्या है, ये जो कौवा है ये है परेशानियां। ये वो लोग हैं जो आपको आपकी जो आपके सफलता की सीढ़ी चढ़ते वक्त आपको मिलेंगे। ये वो कौवा हैं जो आपको हमेशा परेशान करेंगे, आपको नीचे गिराने की, नीचा दिखाने की और आपको धोखा देने की या फिर आपको कहीं ना कहीं परेशान करने की कोशिश करेंगे ताकि आप अपने टारगेट को अचीव ना कर पाए। लेकिन आपको बनना है बाज और आपको याद रखना है कि आपका लक्ष्य वो ऊंचाई है जिस ऊंचाई पर आपको पहुंचना है। तो ऐसे कौवे बहुत मिलेंगे आपको अपनी लाइफ में। ऐसे कौवों से आपको क्या करना है, बच करके रहना है और ऐसे कौवों को इग्नोर करते हुए बाज की तरह आपको अपनी लाइफ में आगे बढ़ते चले जाना है। और जैसे ही वो कौवा मरता है तो होता क्या है, बाज अपनी ऊंचाइयों को छूता रहता है जिस तरीके की ऊंचाई उसे पसंद है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस पूरी स्टोरी का मोरल ये निकलता है कि हम फोकस करेंगे हमारे टारगेट पर, हम फोकस करेंगे हमारे टारगेट पर, जैसे कि एक ईगल ने किया है। और जो हर्डल्स हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो बेवकूफ लोग आपकी लाइफ में हैं, जो आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचने से पहले आपको गिराने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे कौवों को, ऐसे क्रो को, ऐसे कौवों को आपके जीवन से आपको क्या करना है, इग्नोर करते जाना है। अगर अपन उनमें व्यस्त हो जाएंगे, अगर बाज सोचता कि मैं कौवे को मारूं तो वो ऊंचाई पर उड़ नहीं पाता, तो उसने क्या किया, उसको इग्नोर करता गया। एक टाइम ऐसा है जब वो कौवा नीचे गिर के मर गया। ऐसे ही हमारी लाइफ में भी होता है, जब हम बहुत ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं तो जो ऐसे लोग होते हैं हमारे जीवन में वो अपने आप हमसे दूर हो जाते हैं। चलिए, तो आज का यहाँ मैं सेशन एंड कर रहा हूँ। इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much आप सभी का चैनल से जुड़ने के लिए। आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद।